नमस्कार दोस्तों, Truck Talks के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम काफी शानदार टेक्नोलॉजी और गाड़ियों के बारे में बात करने वाले हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में तो आपने बहुत बार सुना होगा, लेकिन क्या कभी आपने फ्यूल सेल पर चलने वाली इलेक्ट्रिक व्हीकल के बारे में सुना है? एक ऐसा फ्यूल जो कि समंदर या फिर नदी के पानी से भी बनाया जा सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजिंक्य और internationaltruckseries के इस नए एपिसोड में मैं आप सभी का सहर्ष स्वागत करता हूं। तो भाई लोग, मेरे कई सारे दोस्त हैं जो मेरी तरह ही गाड़ियों के बहुत बड़े शौकीन हैं और कुछ दिन पहले हम बैठकर ऑल्टरनेटिव फ्यूल्स इस विषय पर चर्चा कर रहे थे। उसी चर्चा के दौरान मेरे सबसे खास दोस्त रोहित ने हाइड्रोजन फ्यूल सेल के बारे में मुझे बताया और उसने मुझे अमेरिका की एक ऐसी कंपनी के बारे में भी बताया जो हाइड्रोजन फ्यूल सेल पर चलने वाली इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का निर्माण करती है और उस कंपनी का नाम है निकोला मोटर। दोस्तों, Nikola Motors एक ऐसी कंपनी है जो zeroemissions वर्ल्ड के लिए पायोनियरिंग सॉल्यूशंस प्रदान कर रही है। फिलहाल उनके प्रोडक्ट लाइनअप में तीन बेहतरीन ट्रक्स अवेलेबल है। पहली है TRE BEV जो कि एक completely pure electric vehicle truck है। दूसरी है TWO स्लीपर कैबिन के साथ FCEV यानी कि फ्यूल सेल पर चलने वाली इलेक्ट्रिक व्हीकल, और तीसरी उनकी 2023 में आने वाली upcoming TRE FCEV जो कि एक डे कैबिन के साथ आने वाली एक फ्यूल सेल पर चलने वाली इलेक्ट्रिक व्हीकल ट्रक है। दोस्तों, मैं नई टेक्नोलॉजी और वाहनों का बहुत बड़ा शौकीन हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि मैं अपने Truck Talks के सब्सक्राइबर्स को इस कंपनी और इस टेक्नोलॉजी के बारे में शेयर करूं। अब भारत में ये कंपनी कब तक आएगी ये बात तो मैं भी नहीं बता सकता, लेकिन किसी महान व्यक्ति ने कहा है कि अगर ज्ञान बट रहा हो तो वो ले लेना चाहिए, क्योंकि ज्ञान से ज्यादा बढ़कर कुछ और नहीं होता। तो दोस्तों, आइए बात करते हैं FCEV यानी कि फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल इस टेक्नोलॉजी के बारे में। निकोला मोटर के दो वेरिएंट्स हैं जो इस टेक्नोलॉजी के अंडर आते हैं, वो है TWO sleeper FCEV और TRE FCEV। दोस्तों, TRE FCEV एक 2023 में आने वाला उनका अपकमिंग प्रोडक्ट है। तो आइए बात कर लेते हैं TWO FCEV इस ट्रक के बारे में। शॉर्ट में बताऊं तो इस ट्रक की फुल टैंक पर मैक्सिमम रेंज 900 माइल्स की है, जिसे किलोमीटर्स में कन्वर्ट करें तो लगभग 1448 यानी कि लगभग डेढ़ हजार किलोमीटर्स की इसकी रेंज है। फ्यूल सेल मॉड्यूल पर चलने वाली ये ट्रक्स हाइड्रोजन को एज अ फ्यूल इस्तेमाल करती है, जिसमें हाइड्रोजन फ्यूल के जो टैंक्स है उनके स्टैक्स यानी कि उनका प्लेसमेंट कैबिन के बिल्कुल पीछे और उनके फिफ्थ व्हील के बिल्कुल आगे किया गया है। आइए बात कर लेते हैं कि ये टेक्नोलॉजी काम कैसे करती है। जैसे कि मैंने पहले बताया कि ये गाड़ी hydrogen fuel cell propulsion system पर चलती है, जिसमें hydrogen as a main fuel इस्तेमाल किया गया है, जिसका कैबिन के पीछे टैंक्स में प्लेसमेंट किया जाता है। अब दोस्तों, इन टैंक्स में से हाइड्रोजन को सोर्स किया जाता है और अपनी नेचुरल हवा से ऑक्सीजन को सोर्स किया जाता है और दोनों को एक साथ सोर्स करके हाइड्रोजन को एनोड यानी कि निगेटिव टर्मिनल पर और ऑक्सीजन को कैथोड यानी कि पॉजिटिव टर्मिनल की ओर भेजा जाता है। अब एनोड यानी कि निगेटिव टर्मिनल पर हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करते हैं, जो एक्सटर्नल सर्किट के जरिए कैथोड यानी कि पॉजिटिव टर्मिनल तक ट्रेवल करते हैं। फ्यूल सेल में हुई इस प्रोसेस के बाद इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होता है, जो इस ट्रक के इलेक्ट्रिक मोटर्स को पावर प्रदान करता है। यही FCEV यानी कि फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का बेसिक फंडा होता है, जिसमें फ्यूल सेल से जो पावर जनरेट की जाती है, जिससे गाड़ी की इलेक्ट्रिक मोटर्स पावर होती है, उसी से मोशन क्रिएट होता है। ट्रक में लगी इन बैटरीज को एक्सटर्नल पावर सप्लाई से भी चार्ज किया जा सकता है और फिर उसके बाद इस ट्रक को नॉर्मल ईवी जैसा भी चलाया जा सकता है। साथ ही में इस ट्रक में रीजनरेटिव ब्रेकिंग भी दी गई है, जिससे जब जब इस ट्रक का ब्रेक दबाया जाएगा तब तक पावर इसके बैटरी में रिवर्स ट्रांसफॉर्म की जाएगी। दोस्तों, इस सिस्टम के साथ निकोला मोटर की T W O F C E V नौ सौ माइल यानी कि लगभग डेढ़ हजार किलोमीटर की रेंज प्रदान कर रही है, जो कि एक काफी बढ़िया बात है। अब बात आती है कि फ्यूल कहां से मिलेगा। दोस्तों, हाइड्रोजन एक ऐसा फ्यूल है जिसे क्रिएट किया जा सकता है। कई सारे प्रोसेसेस है जैसे कि natural gas reforming, gasification, electrolysis, renewable liquid reforming, fermentation, high temperature water splitting, photobiological water splitting और फोटो इलेक्ट्रोकेमिकल वाटर स्प्लिटिंग। इन सभी प्रोसेसेस से हाइड्रोजन क्रिएट किया जा सकता है और हाइड्रोजन फ्यूल काफी कम दामों में भी उपलब्ध किया जा सकता है। आइए अब बात कर लेते हैं निकोला मोटर की ट्री बीईवी, जो कि एक प्योर इलेक्ट्रिक ट्रक है। दोस्तों, इसका जीसीडब्ल्यू यानी कि ट्रेलर के साथ जो ग्रॉस कॉम्बिनेशन वेट है वो 82,000 पाउंड्स यानी कि लगभग 37,194 केजी यानी कि अप्रोक्सीमेटली 37 टन्स का है। इसकी जो रेंज है यानी कि चार्जिंग पर जो इसकी रेंज है वो लगभग 330 माइल्स, जो कि किलोमीटर्स में लगभग 531 किलोमीटर्स की होती है, जो कि मेरे हिसाब से बढ़िया है। बैटरी और चार्जिंग की बात करें तो 733 किलोवाट आवर की बैटरी इसमें दी गई है, जिसका 80% तक का चार्जिंग टाइम 160 मिनट्स का है। और ये बैटरी पैक इस गाड़ी को 645 एचपी यानी कि 645 हॉर्स पावर प्रदान करती है। फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल के साथ साथ प्योर इलेक्ट्रिक ट्रक का ऑप्शन भी निकोला मोटर ने अपने ग्राहकों के लिए रखा है। और दोस्तों, आज के टाइम पर ये गाड़ियां यूनाइटेड स्टेट्स में बिक्री के लिए भी अवेलेबल है। तो दोस्तों, टेक्नोलॉजी तो काफी जबरदस्त है और बचपन से हम जो कहानियां सुनते आ रहे थे कि पानी पर चलने वाली गाड़ी आएगी, तो दोस्तों पानी पर चलने वाली तो नहीं, लेकिन पानी से बने हुए फ्यूल पर चलने वाली गाड़ी तो अब आ चुकी है निकोला मोटर के टू और थ्री एफ सी ई वी के रूप में। तो दोस्तों, इंजीनियर होने के नाते ऐसी सारी टेक्नोलॉजीज मुझे काफी पसंद आती है और इन सारी टेक्नोलॉजीज को आपके साथ शेयर करके मुझे काफी अच्छा लगता है। आपको ये टेक्नोलॉजी, ये ट्रक और ये कंपनी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।